ऐसे ठाकूर को किल वाट यू से हाँ मगर छोटे सर्दार छोटे मत बोल माई अपोलोजी मगर ठाकूर को मारा कैसे जाए राम लाल तो पूरा दिन उसके साथ होता है पूरा दिन होता है ना पूरी रात तो नहीं तो सर्दार आज रात कोई चल कर खत्म कर देते हैं राम लाल राम लाल राम लाल अवे याल सी राम लाल राम लाल सर्दार मुझे लगता है उसके एसी में कोई प्राब्लम है देखा नहीं जैसे ही लात पड़ती है स्टेश्यू अप लिबर्टी बन जाता है और एसी के तरफ उच्छ करता है डूड वो एसी का टेंपरेचर बढ़ाता है क्योंकि धन्ड ज्यादा हो जाती है आपने देखा नहीं पूरी शोले पिक्चर में ठाकूर एंड तक अपना शौल नहीं उतारता मगर यहां तो ठाकूर हर पांच फिर्ट में यहां स्ट्रप्टीज करता रहता है सरदार उसे वलपूल एसी किफ्ट कर देते हैं उसमें सिक्सेंट्स सिलिफ फंक्शन है जो रात को अपने आप टेंप्रेचर कंट्रोल करेगा रात को उठना नहीं पड़ेगा कालू कल तुम सब जाकर सरदार सब काम तू और मैक गो उसके घर पर और वलपूल का ऐसी फिट कर दो मैं उसे बिजी रखूंगा और फिर ठाकूर ना रात को उठेगा और नहीं कभी फिउचर में सरदार क्या आइडिया है अब रामलाल भी खुश और हम भी सरदार काम हो गया है सरदार चले काम जल्दी ख़त्म कर देते हैं जल्दी क्यों हाँ वो सोफिया के साथ क्लबिंग जाना है सेट यू अप हाँ अभी तो एसी चलाया होगा दो घंटे बाद चलते हैं हाँ सुना तुमने सरदार दिमाग है या अंडा आपको बताया था ना वालपूल एसी को जैसे ही ओन करो इसकी 30 मिनट्स फास्ट फारवर्ड कूलिंग शुरू में जकास ठंडा कर देती है हम् कूल कॉपी कैट जब इंटिलिजेंस नहीं है तो मत लगाओ इंटिलिजेंस है तो सिर्फ वालपूल एसी के पास नया वालपूल मास्टर माइन एसी जो समझें आपकी जरूरत इसकी MPFI टेकनोलेजी दे स्रिफ 30 मिनट में कूलिंग सबसे फास्ट और 6 सेंस सिलिफ फंक्शन रात को टेंपरेचर कंट्रोल करें अपने आप हाहा वालपूल मास्टर माइन एसी क्या बात है हाह